लोगडाउन के कारण वेश भर में शराब की दुकाने बंध हैं लेकिन इसके बावजूद भी शराब की गुपचुप तरीके से अवैद बिक्री जारी है ऐसा ही कुछ मामला आयोध्या में देखने को मिला है जहां आबकारी विभाग की टीम ने शराब की दुकानों का स्टॉक चेक किया तो उनकी आँखें खुली रह गए दरसल लोगडाउन के दौरान जिले में शराब की अवैद बिक्री जमकर हो रही थी जैसे ही इसकी जानकारी आबकारी विभाग को मिली तो आबकारी विभाग की टीम ने पुलिस के साथ शराब की दुकानों की तलाशी ले इस तलाशी के दौरान आबकारी विभाग को दुकान में रखा स्टॉक कम मिला इसके बाद उन्होंने जब salesman से शराब के stock के कम होने की वजह पूछी तो वो कुछ जवाब नहीं दे पाया इसके बाद उन्होंने दुकान पर कारवाई करते हुए तुरंत उसे seal कर दिया वहीं city magistrate में बताया कि दुकान का license निरस्थ कर दिया है पुछना प्राप्त होई थी कि यहां पर विदेशी मदरा की दुकान है रिकाब गंजबें यहां से चोरी चीपे शराब बेची जा दे है इस शिकायत के आधार पर हमने डीम साब से अनुवती प्राप्त की और फिर यहां पर आ करके मैं दुकान पुलबा करके इनका stock चेक किया इनका stock जो होना चाहिए उससे काफी कम है और इन्होंने अपने सारे registers भी प्रपर टेकर से maintenance की हुए है आपको बता दें कि लॉक्डाउन के बाद से ही दुकान में लगबग 60 आइटम दुकान में कम मिले है ऐसे में बड़ा सवाल यह उठता है कि जब शराब की दुकाने बंद है तो शराब की विक्री लॉक्डाउन में कैसे हो रही है अयोध्या से संजीव आजाद की रिपोर्ट